नमस्कार दोस्तों, welcome to today exam classes. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जीके के 20 ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल याद करेंगे जो बार बार कंपटीशन एग्जाम जैसे SSC, NTPC, UPSC, SSC-GD, Reet जैसी परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं। अगर दोस्तों आप भी किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इन सभी प्रश्नों को आप जरूर याद करें, क्योंकि दोस्तों ये सभी प्रश्न हैं जो बार बार कंपटीशन एग्जाम में रिपीट होने वाले प्रश्न हैं, इसलिए इन सभी सवालों को आप जरूर याद करें। और दोस्तों ये जीके का तीसरा पार्ट है। अगर दोस्तों आपने पहला और दूसरा पार्ट नहीं देखा है वो भी आप जरूर देखें, ताकि आप डेली 20 जीके के क्वेश्चन याद कर सकते हैं, जो सभी प्रश्न बार बार कंपटीशन एग्जाम में रिपीट होने वाले प्रश्न हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज का पहला सवाल। आज का पहला सवाल है, हरित क्रांति से सर्वाधिक उत्पादन किस खाद्यान्न का हुआ था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी हरित क्रांति से सर्वाधिक उत्पादन है वो गेहूं खाद्यान्न का हुआ था। किससे हुआ था? गेहूं का। किस क्रांति से? हरित क्रांति से। अगला दूसरा सवाल है, शिक्षा का अधिकार कब लागू हुआ था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी भारत में 1 अप्रैल 2010 से शिक्षा का अधिकार लागू हुआ था। कब लागू हुआ था शिक्षा का अधिकार भारत में? 1 अप्रैल 2010 से। अगला तीसरा सवाल है, भारत की आज़ादी की लड़ाई के दौरान करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान साल 1942 ईस्वी में महात्मा गांधी जी थे जिन्होंने करो या मरो का नारा दिया था। किसने दिया था करो या मरो का नारा? महात्मा गांधी जी ने। और कब दिया था? साल 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। अगला सवाल है, रॉलेट एक्ट का संबंध किससे है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी जलियांवाला बाग नरसंहार है जिसका संबंध रॉलेट एक्ट से है। किससे है? जलियांवाला बाग नरसंहार से। और जलियांवाला बाग नरसंहार कब हुआ था? अप्रैल साल 1919 में जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ था, जिसका संबंध है वो रॉलेट एक्ट से है। इसी प्रकार अगला सवाल है। अगला सवाल देखने से पहले दोस्तों अगर आपने अभी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हर वीडियो की अपडेट है वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। इसलिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आप हमें भी मोटिवेट करना चाहते हैं इसलिए इस वीडियो को भी लाइक ज़रूर करें। तो अगला सवाल है, प्रसिद्ध सूफी संत अमीर खुसरो किसके शिष्य थे? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी हजरत निजामुद्दीन औलिया के प्रसिद्ध सूफी संत थे अमीर खुसरो शिष्य थे। किसके थे? निजामुद्दीन औलिया के।
अगला सवाल है, भारत में किसके शासनकाल में तंबाकू की खेती प्रारंभ हुई थी? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी यानी 1605 ईस्वी में जहांगीर के शासनकाल में भारत में तंबाकू की खेती प्रारंभ हुई थी। किसके शासनकाल में? जहांगीर के शासनकाल में। और कब हुई थी? 1605 ईस्वी में। अगला सवाल है, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया जा रहा है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए यानी नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर बांध बनाया जा रहा है। किस नदी पर? नर्मदा नदी पर, जो गुजरात राज्य में है, जबकि ये बांध बनकर तैयार भी हो चुका है। इसलिए दोस्तों ये सवाल इस तरह के पूछा जाता है कि सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो नर्मदा नदी। और किस राज्य में बनाया है? ये गुजरात राज्य में बनाया गया है। अगला सवाल है, जनगणना 2011 की अनुसार भारत में साक्षरता दर कितने प्रतिशत थी? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता दर है वो चौहत्तर प्रतिशत थी। कितने प्रतिशत थी? 74 प्रतिशत है जो भारत में 2011 की जनगणना अनुसार साक्षरता दर थी। अगला सवाल है, भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला प्रथम ब्रिटिश जनरल गवर्नर कौन था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए यानी लॉर्ड डलहौजी भारत का प्रथम जनरल गवर्नर था, जो भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला ब्रिटिश जनरल गवर्नर था। कौन था? लॉर्ड डलहौजी। अगला सवाल है, सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी यानी हैदराबाद का निजाम है, जिन्होंने सत्रह सौ अंठानवे और अठारह सौ ईस्वी में सर्वप्रथम सहायक संधि स्वीकार करने वाला भारतीय शासक था। कौन था? हैदराबाद का निजाम। अगला सवाल है, भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन का कानपुर में नेतृत्व किसने किया था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी यानी नाना साहिब है, जिन्होंने कानपुर में अठारह सौ सत्तावन क्रांति का नेतृत्व किया था। किसने किया था? नाना साहिब ने, जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन में कानपुर का नेतृत्व किया था। इसी प्रकार अगला सवाल है, भारत में राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी यानी भारत में राष्ट्रपति के द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति भारत में की जाती है।
अगला सवाल है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? तो दोस्तों ये सवाल है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, इसलिए दोस्तों इस सवाल को आप जरूर याद रखें। सवाल क्या एक बार फिर से देख लीजिए, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब जाएगा ऑप्शन डी, यानी अनुच्छेद 75 के तहत प्रधानमंत्री की नियुक्ति है वो राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। किस अनुच्छेद के द्वारा? अनुच्छेद 75 के तहत। अगला सवाल है, ऑपरेशन फ्लड का संबंध किस उत्पादन से है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी दुग्ध उत्पादन है जिसका संबंध ऑपरेशन फ्लड से है। ऑपरेशन फ्लड का संबंध किस उत्पादन से है? दुग्ध उत्पादन से। अगला सवाल है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी 1906 में ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। कहाँ पर हुई थी? बांग्लादेश के ढाका में है वो मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई थी। इसी प्रकार अगला सवाल है, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह नारा किसने दिया था? तो दोस्तों इस सवाल का भी सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी सुभाष चंद्र बोस हैं, जिन्होंने स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा यह नारा दिया था। किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने। अगला सवाल है, निम्न में से किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब जाएगा ऑप्शन ए, यानी गुजरात राज्य है जिसकी तटरेखा भारत में सबसे लंबी है। किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? गुजरात राज्य की, जो 1915 किलोमीटर तक फैली हुई है। अगला सवाल है, पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब जाएगा ऑप्शन बी, यानी अन्नामुड़ी पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी है। कौन सी चोटी है जो पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी है? अन्नामुड़ी, जो छब्बीस सौ पंचानवे मीटर ऊंची है। इसी प्रकार अगला सवाल है, भारत के किस लोकप्रिय नेता के नाम पर नरेगा योजना चलाई गई है? तो दोस्तों ये सवाल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, इसलिए दोस्तों इस सवाल को भी आप जरूरी है, क्योंकि दोस्तों ये सवाल अब पिछले पांच एग्जामों में रिपीट होने वाला सवाल है। क्या सवाल है? भारत के किस लोकप्रिय नेता के नाम पर नरेगा चलाई योजना चलाई जा रही है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी महात्मा गांधी लोकप्रिय नेता हैं जिनके नाम पर महानरेगा योजना चलाई जा रही है। इसी प्रकार अगला अंतिम सवाल है, भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी अरावली पर्वत श्रृंखला है, जो भारत की सबसे प्राचीनतम श्रृंखला है। कौन सी है? अरावली पर्वत श्रृंखला, जो 800 किलोमीटर तक फैली हुई है। तो दोस्तों ये थे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट 20 जीके के सवाल जो बार बार कंपटीशन एग्जाम में रिपीट होने वाले प्रश्न हैं।
अगर दोस्तों अब ये सभी सवाल आपको अच्छे से याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों इन सभी सवालों का पीडीएफ लिंक है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है आपको हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप सभी प्रश्नों का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।